सबसे पहले खबर कांग्रेस पार्टी को लगे झटके से जुड़ी हुई। सीनियर पार्टी नेता ghulam nabi azad ने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता और सभी पदों से इस्तीफा दे दिया है। आजाद कई दिनों से पार्टी हाईकमान से नाराज चल रहे थे। इससे पहले इसी महीने 16 अगस्त को उन्होंने जम्मू कश्मीर प्रदेश कैंपेन कमेटी का अध्यक्ष बनाए जाने के दो घंटे के भीतर ही पद से इस्तीफा दे दिया था। अपने इस्तीफे के पक्ष में आजाद ने कहा था कि कैंपेन कमेटी का अध्यक्ष बनाना उनका डिमोशन था और आज उन्होंने बाकायदा इस्तीफे की चिट्ठी में सोनिया गांधी और राहुल गांधी पर पार्टी को लेकर गंभीर आरोप लगाए हैं। इस खबर पर विस्तार से बात करते हैं संवाददाता ब्रह्म प्रकाश दुबे हमारे साथ हैं। ब्रह्म प्रकाश, कांग्रेस से एक एक करके बड़े नेताओं का साथ छूट रहा है, हम देख रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात की नाराजगी है जो पार्टी हाईकमान है उसको लेकर। जो चिट्ठी लिखी और ghulam nabi azad ने, उसमें क्या आरोप उन्होंने लगाए हैं और नाराजगी किस बात की?
देखिए, ghulam nabi azad ने जो लंबी चौड़ी चिट्ठी लिखी है, उन्होंने उसमें जिक्र किया है कि किस तरह से जम्मू कश्मीर में जब कांग्रेस का कोई नाम लेवा नहीं था तब वहां पर उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन किया और कांग्रेस ने वहां किस तरह से एक बड़ी पार्टी बनी है। इसके बाद वो उन्होंने किस किस पद पर अपनी भूमिका निभाई है कांग्रेस पार्टी में। इसके बाद उन्होंने अपने पत्र में राहुल गांधी की कार्यप्रणाली पर तीखा हमला किया है। उन्होंने कहा है कि पार्टी में राहुल गांधी, उनके पीए और सिक्योरिटी गार्ड तीनों तीन लोग फैसला करते हैं, यानी तीखा प्रहार किया है राहुल गांधी की वर्किंग स्टाइल पर। दूसरी महत्वपूर्ण बात कही है कि राहुल गांधी में बचकानापन है और इस तरह से कई टिप्पणी की है। एक और बात कही है ghulam nabi azad ने, उन्होंने कहा है कि जो बिल यूपीए के वक्त राहुल गांधी ने जो बिल की कॉपी फाड़ी थी उसके बाद ही कांग्रेस पार्टी चुनाव में हारी है। तो एक एक करके कांग्रेस पार्टी के मैं गांधी परिवार को घेरा है ghulam nabi azad ने अपने पत्र के जरिए और कहा है कि गांधी परिवार में सिर्फ दिखावे के लिए चुनाव हो रहे हैं, लेकिन अध्यक्ष कौन बनेगा ये गांधी परिवार ही तय करता है। तो कुल मिला के ये है कि राहुल गांधी, गांधी परिवार पर ghulam nabi azad ने तीखा प्रहार किया है। खासतौर से राहुल गांधी की वर्किंग स्टाइल पर निशाना साधा है और उनको एक बचकानापन कह के कहा है कि उनमें कोई मैच्योरिटी नहीं है कांग्रेस लीडर के तौर पर। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि ghulam nabi azad के पार्टी छोड़ने के बाद उनके अब कई समर्थक हैं, धीरे धीरे आ रहे हैं। अभी छह पूर्व विधायक जो जम्मू कश्मीर के हैं वो दिल्ली पहुंचे हैं। उन्होंने ghulam nabi azad से मुलाकात की है और उसके बाद अपना इस्तीफा कांग्रेस पार्टी से दे दिया है। ये जो पत्र है ghulam nabi azad से मुलाकात करने के बाद छह पूर्व विधायक जो हैं उन्होंने कांग्रेस पार्टी छोड़ी है। इसमें पूर्व कैबिनेट मिनिस्टर भी हैं जीएम सरूरी और प्रदेश कांग्रेस के पूर्व उपाध्यक्ष भी हैं और कई पूर्व विधायक हैं। तो अब धीरे धीरे करके ghulam nabi azad के साथ जो उनके समर्थक हैं वो आने लगे हैं। हालांकि आज आपको बता दें कांग्रेस पार्टी ने इनके पत्र पर एक नप, कहें सधी हुई प्रतिक्रिया व्यक्त की जयराम रमेश और अजय माकन ने, जिन्होंने कहा कि ऐसे दौर में जब कांग्रेस पार्टी बीजेपी का मुकाबला कर रही है, एनडीए सरकार का मुकाबला कर रही है, मुश्किल दौर में है, तब Ghulam Nabi Azad पार्टी छोड़कर छोड़कर चले गए हैं। तो उन्होंने सधी हुई प्रतिक्रिया व्यक्त की है, लेकिन कांग्रेस के जो दूसरे नेता हैं अब धीरे धीरे करके गुलाम नबी आजाद पर हमले कर रहे हैं। जिस तरह से अशोक गहलोत ने कहा कि संजय गांधी के जो चाटुकार और चमचे जिनको कहा जाता था उनमें Ghulam Nabi Azad का नाम भी था, और अगर उस दौर में सोनिया गांधी ने उनको बख्शा नहीं होता तो आज वो इस स्थिति में नहीं होते। यानी धीरे धीरे करके कांग्रेस के नेता Ghulam Nabi Azad को घेर रहे हैं। चूंकि अभी सोनिया गांधी देश के बाहर हैं, राहुल गांधी देश के बाहर हैं, लिहाजा ज्यादा कांग्रेस पार्टी आधिकारिक तौर पर नहीं बोल रही है, लेकिन धीरे धीरे कांग्रेस के जो दूसरे नेता हैं अब Ghulam Nabi Azad पर निशाना साध रहे हैं। आपको ये भी जानकारी दे दें कि Ghulam Nabi Azad अभी दिल्ली में ही अपने आवास पर मौजूद हैं, जो छह साउथ पांच साउथ एवेन्यू उनका सरकारी आवास यहाँ पर मौजूद है। अब उनके अगले कदम का इंतजार किया जा रहा है, क्या वो जम्मू कश्मीर में नई पॉलिटिकल पार्टी बनाएंगे या फिर किसी और पॉलिटिकल पार्टी में जाएंगे। सबकी निगाहें अब Ghulam Nabi Azad के अगले कदम पर हैं। जी स्वाति।
बहुत धन्यवाद करेंगे ब्रह्म प्रकाश दुबे इस पूरी खबर पर और ज्यादा अपडेट हम तक पहुंचाने के लिए। तो Ghulam Nabi Azad ने कांग्रेस से और उनकी पार्टी की प्राथमिक जो प्राथमिक सदस्यता है सभी पदों से इस्तीफा दे दिया। बड़ी खबर पर जानकारी देते हैं हमारे संवाददाता।